दन तेरस पर क्या खरीदें क्या ना खरीदें दोस्तों मानताओं के अनुसार दन तेरस पर कुछ ना कुछ खरीदने का पड़ चलन चला आ रहा है इस खास दिन पर जादता लोगबरतन खरीदें ये सद्यों से पठा चली आ रही है दिवाली से पहले कुछ खास चीजे लेने से दन की प्राप्ति होती है आज मैं आपको बताऊंगे दन तेरस पर क्या खरीदें क्या ना खरीदें कहा जाता है कि कोड़ी को घर में रखने से उस घर में कभी भी धना भाव नहीं रहता इसलिए दन तेरस के दिन कोड़ी खरीद कर घर में लाएं और लक्षमी पूजा के समय इसे भी सामिल करें पूजन के बाद इन कोड़ियों को लाल कपड़े में बान कर तिजोरी या धन वाले इस्थान पर लग दें वहां कभी भी धन की कमी नहीं होगी इस दिन तोना चान्ज खरीदने से व्यक्ति के भाग्य में इफाजा होता है दातु से बने बर्तन और गेने खरीदने के लिए धन तेरस का दिन सर्प स्रेश्ट है इस दिन दातु का समान घर में लाने से घर में सदेव लक्षमी बनी रहती हैं गड़ेश लक्षमी की मूर्तियों को धंतेरस के दिन घर लाने से घर में धन संपत्ति का आगमन रहता है और पूरे साल घर में धन और अन की कमी नहीं होती, गड़े इस लक्षमी की मूर्थी अविश्य खरीदे, धन्या धन का पर्तिक है, इसलिए धन्तेरस के दिन साबुत धन्या खरीद कर लाएं, और दिवाली के दिन लक्षमी पूजा के समय इसकी भी पूजा करें, संख, संख सुक संपत्ति और सांति का पर्तिक है, इस दिन संख को घर लाएं, और इसे दिवाली पूजन के समय बजाएं, इससे घर में लक्षमी का आग्मत होगा, और घर के अनिष्ट टल जाएंगे, धन्तेरस के दिन घर में गूजा लाएं, क्योंकि इससे धन्त राप्ति के द्व खुल जाते हैं, गूजा के भी धन्तेरस के दिन लागर घर में रख दे और लक्षमी पूजा के समय इनकी भी पूजा करें, धन्तेरस के दिन यदि नवी वस्तू लाएं तो उप्रोप्त केसर से ओम स्वास्तिक आदि का तिलक करमा लक्षमिवा गड़े, जिससे मंगल काम ना करके उस वस्तू का पिरियोग सुरू कर सकते हैं, धन्तेरस के अफसर पर इलेक्टोनिक आइटम जैसे फिरीज, लैप्टॉप, वोशिंग मसीन, टीवी, कम्पूटर, मुवाइल, आधी जैसे साधन, पीली वस्तू, धातू, सोना, चांदी आधी भी खरीदे जा सकते ह धन्तेरस पर क्या ना खरीदे? इस दिन कोई भी ऐसी वस्तू खरीदने से आपको बचना चाहिए, जिसमें तेल का इस्तिमाल होता हो, यदि जरूरी हो तो इसे एक दो दिन पहले ही खरीद कर घर में रख लेना चाहिए, कुछ मानने दाएं ये भी कहती हैं कि इस दिन, खा और सामान सिर्फ अपने लिए ही खरीदना चाहिए, संबब हो तो उपहा धन्तेरस या दिवाली से एक दिन पहले ही विजवा दे, धन्तेरस वाले दिन सिर्फ अपने लिए गिप्ट ले, ना कि किसी दूसरों के लिए, ये थी आसल म्यूस की रिपोर्ट